यहां घास में आ चुका है अब यह पूरी तरीके से घास के कलर में बदल चुका है इसकी आखे देखो का इसके 36 डिगरी तक घूम रही है अभी मेरा RC चमीलियन भी मैप को दिखाता हूँ इसकी भी आखे देखो बिल्कुल रियल चमीलियन जैसे 36 डिगरी पूरी की घूम जाती है हलो गाईज आज की वीडियो काफी जादा जहरीली होने वाली है क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे को कमेंट्स में बोला थे कि मेरे पास जितने भी आर्सी स्नेक्स है उसका कलेक्शन एक बार बताने के लिए और एक स्पेशल चीज भी है वो है ये ग्रीन कलर वाला चमीलियन तो गाई आज फटा फट से ये सारे के सारे स्नेक्स को अनबोक्स करके इनको टेस्ट करेंगे देखते हैं इन सब में से कौन सा स्नेक है सबसे जादा पावरफल और इन सभी स्नेक्स की मैं फाइट कराऊँगा ये वाले ग्रीन चमीलियन के साथ देखते हैं आज कौन जीता है लो फटावर्ट से इनको अनबोक्स करते हैं तो गाईस सबसे पहले सबसे ज़ादा खतरनाक स्नेक को मैं बॉक्स करने वाला हूँ इसका नाम है अनाकॉंडा स्नेक इसका साइस देखो गाईस बहुत ज़ादा बड़ा होता है यहां से मैं उपन करके आपको एक बार दिखा देता हूँ गाईस अभी तक इस वीडियो पर अगर क् सबसक्राइब नहीं किया तो जरूर बैल आइकए ज़रूर से दबा देना यह बॉक्स को मैं ने ओपन कर लिया है यहां पर अपना इनकॉंडा स्नेक देखो गाईस यहे इतना ज्यादा मोटा है कि यार इसके दो अलग अलग पार्ट्स मिलते हैं यह इसका हेट वा दोनों को connect करेंगे तो yes ने कितना जादा बड़ा दिखाई देगा अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ प्रैंक करने के लिए मेरे को काफी जादा सही चीज लगती है यहां से मैं इसको जोड़ देता हूँ प्रेस करना पड़ता है और यह जुड़ जाएगा जब यह चलता है तो देखो इसकी यह जो टंग है अंदर बाहर होने लगती है तो इसको मैं यहां पर रख देता हूँ इसका remote भी दिखा देता हूँ यह इसका remote controller है यहां पर auto function भी इसके अंदर दिया गया है या फिर आप इसको चारो direction में चला सकते हो यह बटन को press करके बाकी इसके अंदर देखो यहां पर एक section मिलता है इसको हम लोगों को खोलना पड़ता है बैटरिस डालने के लिए इसको खोलेंगे तो यहां पर हम लोगों को तीन डबले बैटरिस डालनी पड़ती है तब जाकर यह काम करता है तो मेरे पास देखो इस तरह के दो-दो कोब्रा भी है यह blue color का कोब्रा है और यह black color का एकदम खतरनाग एकदम जहरीला कोब्रा भी है है मेरे पास इसको यहां से open कर देते हैं यह open हो चुका है और इसको देखो वाइस यहां से open करके मैं आपको दिखा देता हूं दोनों दीखार बिल्कुल सेम साइज के में रिको लगरे हैं दोनों के रिमोट काफी जाधा different होते हैं इसतरह के अंडे के shape वाला remote मिलता है इसके साथ पहले इसको मैं निकाल के दिखा देता हू. आप एक बार इसको भी दिखा देता हू. इसको कलर देखा हू. बहुत ज़ादा डिफ़रेंट है. और ये दोप में बहुत ज़ादा चम चमाताभी है. कम्प्लीटली डार्क ब््लू ये grandi ब्लू कलर में यह king cobra है यह देखो कितने ज़ादा realistic लग रहे हैं अगर कोई बंदा इसको देख लेना है उसको लगेगा कि यह real वाले king cobra ही है तो अब यह दू snakes को unbox करते हैं यह बहुत ज़ादा different snake है एक तो है मेरे पास यह rattlesnake इसकी पूँच में यहाँ पे जुन जुना होता है तो वो एकदम भाई खतरना तरीके से बजाने भी लगता है तो फटा फट से इसको यहाँ से मैं open करके एक बार आपको दिखा देता ग्रीन जंगल स्नेक को इसका कलर काफी जादा ग्रीन है जैसे कि एक रियल जंगल स्नेक होता है ना उसी तरह का यह स्नेक मेरे को लग रहा है तो फटा फट इसको यहाँ से मैं open करके दिखा देता हूँ यह देख लोगा इसके अंदर भी rechargeable battery आ जाती है यहां से इसको निका आज चमीलियन जीता है या फिर अपना सेंटिपीट जीता है या फिर यह खतरनाक से दिखाई दने वाले जहीरीले स्नेक जीते हैं लेट्स गो यह सभी स्नेक्स को लेकर मैं आउटडोर में आ चुका हूँ आज जमा जम बरसाद भी हो रही है गाइस आज इनको पानी में भी चला के देखते हैं कौन जीता है सबसे पहले यह मोटे तगड़े अनकोंडा साब को में चलाने वाला हूँ ओ भाई साब देखो यह कितना जादा खतरनाक लग रहा है चलने में भाई बिलकुल एक रियल अनकोंडा या फिर एक रियल स्नेक जैसा ही यह चलता है क्यूंकि देखो इसका जिग-जग मोशन बह पकने लगेगा और इसे लोग देखकर चबर्दस तरीके से डरेंगे भी मेर को ऐसा लग रहा है अब यह नाजा किंग कोपरा को में चलाने वाला हूँ देखो गई यह बहुत जादा पूरतिला है और इसकी स्पिर्ट भी अनकोंडा के मुकाबले में बहुत जादा दी यह भी नाजा किंग कोपरा के जैसा ही जिग जैक मोशन में चल रहा है पर इसका रिमोट मेर को काफी जादा बढ़िया लगा यार देखो इतनी दूर से भी मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल कर पा रहा हूँ इसको देखने में ही मेर को डर लग रहा है इसके अब यह ग्रीन जंगल स्नेक को में चलाने वाला हूँ यह देखो यह बहुत ही जादा फुर्तिला और देखो यार इसकी स्पीड भी मेर को किंग कोपरा से काफी जादा लग रही है और इसके चलने का जो तरीका है बेलकुल एक रियल स्नेक जैसा ही दिया गया है बाकी यह आपे मैंने अभी रियल चमीलियन को देखा यार यह देख लो भई वह आई गाड़ बहुत है अब यह पूरी तरीके से घास के कलर में बदल चुका इसकी आंके देखो गोगा इसके तरी सिक्षी डिगरी तक घूमरी है अभी मेरा आर्सी चमीलियन भी मैप को दिखाता हू इसकी भी आंके देखो बिल्कुल रियल चमीलियन जैसे ही 36 डिगरी पूरी की गूम जाती है इसकी तंग देख रहोगा इस कितनी ज्यादा बड़ी है बाकी रियल चमीलियन देखो यार मैं आर्सी चमीलियन को इसके पास रखके कंपैरेशन करने ही वाला था उतने में ही भ इसको जो टेस्टी लगती है वही चीज खाता है जैसे कि यहाँ पे ग्रीन कलर का ये है देखो अभी ये इसको नहीं खाएगा क्यूंकि इसको ये अच्छा नहीं लगता है अब देखो ये जो रेट कलर का कीडा है ये इसको लपक के खा गया क्यूंकि ये इसकी फेवरेट च इसमें अच्छानक से एनर्जी आ जाती है और फिर ये भाई साब बिलकुल एक रियल स्नेक बोलो या फिर एक रियल सेंटीपीट बोलो उसी तरीके से चलने लगता है ये 360 डिगरी भी बहुत अराम से घूम जाता है तो अब मैं रेस कराने वाला हूँ नाजा किंग कोब्रा वर्सेस ग्रीन जंगल स्नेक के बीच में देखते हैं इन दोनों में से कौन है सबसे जादा फांच दोनों बिलकुल साइड बाई साइड चल रहे थे पर उसने में नाजा किंग कोब्रा की स्पीड दे को अच्छानक से बढ़ चुकी है और भाई साब ये बहुत जादा और दोनों भी बिलकुल हर मानने को तयार नहीं है उतने में ही वापस से नाजा किंग कोब्रा आगे निकल गया यार इसकी स्पीड दीरे दीरे करके अच्छानक से बढ़ जाती है और देखूगा इस ये बहुत जादा आगे निकल चुका है ब्लू किंग कोब्रा के बाई देखो ये जिगजग मोशन में तो काफी फास चल रहा है वहीं दूसरी तरफ सेंटीपीट को काफी जादा प्रॉब्लम होरी है पानी में चलने में अब रेस होगी रैटल स्नेक वर्सेस नाजा किंग कोब्रा के वीच में देखते हैं दोनों में से कौन जीता है यहा वापसे ये नाजा किंग कोब्रा जीत चुका है रेस अब होगी फाइनल रेस अनाकॉंडा वर्सेस नाजा किंग कोब्रा के वीच में देखते हैं इन दोनों में से कौन है बहुत जादा आगे निकल गया है और अना पंडा पूरी कोशुश कर रहा है पर यहां पे नाजा क कोब्रा जीत चुका है रेस को अब आमने समने वाली फाइट होगी आर्सी चमीलियन वर्सेस सेंटीपीट के बीच में देखते हैं इन दोनों में से कौन जीता है यार यह क्या हो रहा है दोनों फाइट नहीं कर रहे हैं मेरको लग रहा है इस दोनों मिलकर कुछ अलगी प् चुका है इनके साथ लडाई करनी के लिए देखते हैं इन दोनों में से कौन जीता है वाइस आप यहाँ पे संटीपीट ने ग्रीन जंगल स्नेक को भी डस लिया है और चमीलियन ने भी इसको पकड़ लिया है पूरी तरीके से वापस दोनों ने मिलकर ग्रीन जंगल स्नेक का भी काम तमाम कर दिया है अब यह दोनों गिंग कोबरा ने टीम अप कर लिया है यह दोनों मिलकर आप इन दोने से फाइट करने वाले है देखते हैं यहाँ पे कौन जीता है काफी इंट्रसिंग फाइट होने वाली है ब्लू किंग कोबरा ने संटीपीट को डस लिया है और भाई पुरा का पुरा जहर इसके अंदर उडेल दिया है, ओ भाई सेंटीबीट का काम तमाम हो चुका है, और नाजा किंग कोब्रा ने तो चमिलियन की जबान पर ही डस दिया है, पुरी तरीके से, चमिलियन भी कुछ कम नीए गई, चमिलियन ने भी देखो, इसको खतरनाक तरीके से पलट दिया है, आप यहाँ पर गुसा आ चुका है, ब्लू किंग कोब्रा को, ब्लू किंग कोब्रा ने भाई यहाँ पर पुरी तरीके से मौके का फाइदा उट आकर, Chameleon को पूरी तरीके से खतम करके रख दिया है क्लियरली गाइज काफी खतरनाक वाली फाइट दिया यहाँ पे सिर्फ ब्लू कलर का King Cobra ही बचा है और सभी का काम यहाँ पे दमाम हो चुगा है पूरी तरीके से तो गाइस आप मुझे नीचे कमेंट करके भी तो आपको इतने धेर सारे आर्सी स्नेक में से कौन सा आर्सी स्नेक अच्छा लगा चलो अभी मैं दे देता हूँ शाउट आउट पहला नाम है शिवांश प्रिंस सौम्यदीब चीकू सीलू प्रनव जिशान मुदसिर राजकुमार लकी तैंक्यू दोस्तों इतने नचे कमेंट करने के लिए अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो कर कर दीजे लाइक नीचे कर दीजे कमेंट बाई बाई दोस्तों